Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. Find the simple interest on rupees 4155 at rate of 19% per annum for 105 days. यहाँ पे देखिए आपको simple interest find करना है। प्रिंसिपल अमाउंट आपको दिया हुआ है rupees four one double five and rate आपको यहाँ पे 19% दिया हुआ है एंड यहाँ पे टाइम आपका है 105 डेज। अब देखिए यहाँ पे simple principal amount P is equal to आपका है rupees four one five five and rate R आपका है यहाँ पे 19% and time T is equal to यहाँ पे आपका है 105 डेज। ये आपका यहाँ पे टाइम दिया हुआ है। अब देखिए हम जानते हैं इन वन ईयर, एक साल के अंदर हमारे कितने दिन होते हैं, यहाँ पे 365 दिन होते हैं। एक साल के अंदर आपका कितने होते हैं, 365 दिन होते हैं। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, टाइम यहाँ पे आपका निकल आ जाएगा, time T is equal to one zero five upon three six five. ये आपका किसमें आ जाएगा, ईयर में कन्वर्ट हो जाएगा, इन ईयर। अब देखिए यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, फॉर्मूला आपका होता है simple interest is equal to principal into rate into time upon hundred, ये आपका फॉर्मूला होता है। अब देखिए यहाँ पे simple interest आपको फाइंड करना है। अब यहाँ पे P आपका प्रिंसिपल है, ये आपका है four one double five into rate आपका यहाँ पे 19 है एंड टाइम आपका यहाँ पे है one zero five upon three six five and upon में यहाँ पे आपका कितना है, 100 है। तो यहाँ पे देखिए आपको इसको इससे 5 से डिवाइड करेंगे then ये आपका 21 आएगा एंड ये आपका आ जाएगा 5 से डिवाइड करने पर 73। इसी तरह यहाँ पे 5 से डिवाइड करेंगे then आपका 20 आएगा एंड इसको भी 5 से डिवाइड कराएंगे then ये आपका आ जाएगा 831। अब यहाँ पे देखिए आपका 831 into nineteen into twenty one upon twenty into seventy three आपका हो जाएगा is equal to numerator में सभी की मल्टीप्लाई कराएंगे then ये आपका आ जाएगा three three one five six nine upon, upon में आपका नीचे डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कराएंगे then आपका आ जाएगा 1460। इससे इसको डिवाइड कराएंगे then आपका आ जाएगा सिंप्लीफाई करने पर ये two two seven point one zero rupees ये आपका हो जाएगा। हेंस यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा, hence simple interest, simple interest is two two seven point one zero rupees. I hope you understood the explanation. Thankyou.